हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं यादवेंद्र आपका हार्दिक स्वागत करता हूं Magnet Brains banking चैनल पर। आज दोस्तों हम लेकर आए हैं आपके लिए जो वीडियो जिसमें आप जानते हैं कि एक सीरीज चल रही है SBI PO mains के लिए। दोस्तों करंट अफेयर्स जैसे कि आप फॉलो करते हैं या बैंकिंग आप फॉलो करते हैं, ये सब आपको मेंस में काम आता है, प्रीलिम्स में नहीं आता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि इसे प्रीलिम्स में जो है अगर नहीं आ रहा है तो वो सिर्फ जो है प्रीलिम्स पास करने के बाद उसका प्रिपरेशन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब वो उसे कवर नहीं कर पाते हैं। तो हमारी इनिशिएटिव जो है इसीलिए है कि आप अभी से उसके लिए प्रिपेयर करें ताकि फाइनल सिलेक्शन तक पहुंचने से आपको कोई ना रोक पाए। दोस्तों ये सब शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हम मतलब कि Magnet Brains लेकर आ रहे हैं आपके लिए एक बुक जो कि आपको हेल्प करने वाली है इस प्रिपरेशन में। ये बुक जो है अपने आप में संपूर्णता की पराकाष्ठा होगी, क्योंकि इसमें वो सारे सब्जेक्ट्स होंगे जो आपको SBI PO exam में काम के हैं। अब अगर आप देखें तो इसमें जो है बेसिकली आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी मिलेगा, इसमें रीजनिंग भी मिलेगी, इसमें आपको बैंकिंग भी मिलेगा और सभी एग्जाम्स को टारगेट करके जो है ये बुक बनाई जा रही है। और दोस्तों यहां पर इस बुक में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स और जो है बेसिकली फाउंडेशन वो सब भी बताया जाएगा। मतलब ये कुल मिला के ये कि अगर कोई बिगिनर है, अगर कोई शुरुआत कर रहा है तो उसके लिए भी जो है बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं और उसके एडवांस जो है क्वेश्चंस वो भी आपको कराए जाएंगे। उसके बाद बात करें तो टॉपिक वाइज आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस अवेलेबल होंगे। मतलब वो स्टूडेंट जो पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं लेकिन जिनको क्वेश्चंस चाहिए लेवल के, तो बहुत अच्छे लेवल के जो है क्वेश्चंस बैंकिंग एग्जाम्स को टारगेट करते हुए इस बुक में अवेलेबल रहेंगे। उसके बाद बात करें तो previous year questions जो है वो भी एक सेट होगा यहां पर, या ये कह लें कि काफी सारे क्वेश्चंस जो है आपके पास होंगे यहां इस बुक में, ताकि आप जो है लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित तैयारी कर सके। दूसरी बात यह कि मॉक टेस्ट पेपर, मतलब यह कि हमारी तरफ से दिए गए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आ सकते हैं वो मॉक टेस्ट पेपर भी जो है इस बुक में आपके लिए अवेलेबल रहेंगे। उसके बाद फिर बात करें तो कंप्लीट टॉपिक वाइज रिवीजन भी जो है इसमें आपको मिलेगा। तो दोस्तों बहुत जल्दी ये बुक जो है आपको अवेलेबल होगी ताकि आप जो है हमारे साथ कोऑर्डिनेट करते हुए बेहतर प्रिपरेशन कर सके, क्योंकि हमने अपनी मेहनत का निचोड़ इस बुक में डाला है जिसका फायदा आप सबको मिलने वाला है। अब दोस्तों बात करें तो हमारा जो टारगेट है वो है State Bank of India PO. तो ये जो State Bank of India PO mains जो है या SBI PO mains जो 2022 का जो ये एग्जाम है, ये बेसिकली काफी चैलेंजिंग होता है वो स्टूडेंट्स के लिए जो बैंकर बनना चाहते हैं। मतलब ये कि बैंकिंग की फील्ड में अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या आरबीआई के बाद अगर कोई स्टूडेंट कुछ बनना चाहता है, अगर उस एग्जाम को छोड़ा जाए RBI PO को या आरबीआई ग्रेड बी को, तो SBI PO जो है सबका सपना होता है।
तो दोस्तों इसके लिए जो है हमने विशेष प्रिपरेशन की है, कुछ टॉपिक्स आपके लिए तैयार किए हैं। स्पेशली आज हम जब बैंकिंग के सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं तो यहां पर देखिए ये बैंकिंग एंड इट्स हिस्ट्री, जिसमें आपको पूरा जो है क्वेश्चंस, मतलब ये कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम सॉल्व कराएंगे, जो भी ये वीडियोस हमारे आ रहे हैं, है ना। उसके बाद फिर Indian banking structure, RBI and its functions, banking acts, banking operations, reforms in banking sector, banking committees, ये सारे जितने भी टॉपिक्स हैं आपको बताए हैं। ये काफी सारे टॉपिक्स हैं, करीब 21 टॉपिक हैं जिनके वीडियोस जो है अब आपको लगातार अवेलेबल रहेंगे तब तक जब तक कि आपका मेंस एग्जाम नहीं हो जाता। मतलब दोस्तों ये कि शुरुआत से लेके अंत तक, बेसिक से लेके एडवांस तक, हम अपने वीडियोस के साथ SBI PO के क्रैक करने के लक्ष्य को लेकर आपके साथ बने रहेंगे। तो आपको भी इन वीडियोस को जो है रेगुलर बेसिस पर देखते रहना है। बैंकिंग में कौन से कोड्स यूज होते हैं, नेगोशिएबल, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज क्या होती हैं, government schemes related to banking sector, मतलब बैंकिंग सेक्टर में कौन-कौन सी योजनाएं हैं जो सरकार चला रही है, बैंकिंग की टर्मिनोलॉजी कौन-कौन सी टर्म्स होती हैं बैंकों में, उसके बाद मनी क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं मनी, उसके बाद फिर फाइनेंशियल मार्केट क्या होता है, non banking financial company NBFC क्या होती है, ये सब आपको जो है सेपरेट अलग-अलग वीडियोस में समझाया भी जाएगा। और at the same time previous years में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस भी जो है उनके माध्यम से आपको ये सारे टॉपिक्स पढ़ाए जाएंगे। आप सोचिए कि 4-5 साल में जितने भी क्वेश्चंस इन टॉपिक से पूछे गए हैं वो चुनिंदा क्वेश्चंस जो है वो सेट आपके लिए तैयार किया गया और वो पूरा वीडियो जो है हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, टैक्स सिस्टम भारत में कैसा है, है ना, उसके बाद फिर पब्लिक फाइनेंस है ना, या प्लानिंग वगैरह जो भी है, वित्त की प्लानिंग है, बजट है, वो सब भी। उसके बाद फिर बात करें तो economic planning and national income है ना, वो भी। और फिर बात करें तो इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड, मतलब ये कि देश में व्यापार कैसा है, ट्रेड कैसा है, उद्योग कैसे है, तो ये सब जो है वो वीडियोज आपको मिलने वाले हैं। अभी आज हम बात करें अगर अपने सीक्वेंस में, तो जैसे कि आप जानते हैं हमने अभी दो जो है वीडियोस पर बात कर ली है, मतलब ये कि बैंकिंग एंड इट्स हिस्ट्री और इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर, है ना, इन दोनों जो है बेसिकली वीडियोस या इन दोनों टॉपिक के क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब हमें डिस्कस करना है RBI and its function. दोस्तों RBI and its function बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और दूसरी बात आपको बता दूं कि ये जो है बेसिकली हम दो पार्ट में करने वाले हैं, है ना, इसमें पार्ट वन और पार्ट टू। तो आज जो आप पढ़ रहे हैं वो मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं पार्ट वन। आज हम पार्ट वन पर बात कर रहे हैं, ये पार्ट वन मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं। देखते हैं कि भैया क्या-क्या जो है क्वेश्चंस हैं जो आपके लिए हैं। गौर से देखिए, तैयार हो जाइए, शुरू करते हैं। क्या-क्या क्वेश्चंस आपके लिए हैं। Previous year questions part one, ध्यान रखेंगे RBI and its functions.
अब यहाँ पर बात कर रहे हैं भैया आरबीआई एंड इट्स फंक्शन जो है बेसिकली इसमें पहला क्वेश्चन है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो है स्टाफ कॉलेज जो है वो कहां स्थित है, है ना। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्टाफ कॉलेज कहां है उससे पहले बताने के लिए उससे पहले आपको बता दूं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जैसा कि आप जानते हैं इसका हेड ऑफिस जो है वो कहां पर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुंबई में है। कहां पर है? मुंबई में है, सब जानते हैं, क्लियर है। और आपसे पूछा जाएगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्टाफ कॉलेज कहां है, तो आपके सामने ऑप्शन है मुंबई है, दिल्ली है, कोलकाता है, चेन्नई है। तो मुंबई में इसका हेड ऑफिस है, ये आप याद रखेंगे। और रीजनल ऑफिस जो है, जितनी भी राजधानियां हैं वहां पर रीजनल ऑफिस भी हैं, है ना, इकतीस रीजनल ऑफिस हैं इस समय आरबीआई के, तो आपको वो याद रखना है। बाकी आपको बता दूं कि चेन्नई में जो है वो स्टाफ स्टाफ कॉलेज है, ये आप याद रखेंगे, है ना। आरबीआई का जो स्टाफ कॉलेज है वो कहां पर है? चेन्नई में है, है ना। तो ये बहुत सारी इंफॉर्मेशन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में इन क्वेश्चंस में, तो आप वो ध्यान रखेंगे। सबसे पहले तो कि भाई चेन्नई का जो जो स्टाफ कॉलेज है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, आपको उसको याद रखना है। रिजर्व बैंक का हेड ऑफिस जो है वो कहां पर है? मुंबई में। ये बहुत बेसिक सी बात है, लेकिन थोड़ा सा एडवांस जाएंगे तो आपसे पूछा जा सकता है कि भैया पुराना हेड ऑफिस कहां है, पुराना हेड ऑफिस। तो पुराना हेड ऑफिस जो है वो कोलकाता में था। मतलब सबसे पहले जब बना था तो 1935 में हेड ऑफिस जो है वो कहां रखा गया था? कोलकाता में। और उसके बाद फिर बात करें तो हेड ऑफिस मुंबई जो है वो कब शिफ्ट हो गया? 1937 में। 1937 में मुंबई में जो है आरबीआई का हेड ऑफिस शिफ्ट कर दिया गया, ये आप याद रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं friends. Who is the present governor of RBI of India as of September 2022? मतलब ये कि हम अभी बात कर रहे हैं सितंबर 2022 की, और अभी जो है आरबीआई के गवर्नर कौन है। हालांकि उस समय जो ये क्वेश्चन पूछा गया था उस समय के गवर्नर के लिए, हमने अभी के गवर्नर के लिए जो है ये क्वेश्चन कन्वर्ट किया है। पैटर्न सेम था, गवर्नर का नाम जो है पूछा गया, तो आप ध्यान रखेंगे। तो आपसे पूछा जाए कि भैया प्रेजेंट गवर्नर आरबीआई के जो है वो कौन है, तो आप बता देंगे प्रेजेंट गवर्नर जो आरबीआई के हैं वीवी चारी नहीं है, रघुराम राजन नहीं है, शक्तिकांत दास जी जो हैं वो हमारे गवर्नर हैं। उर्जित पटेल इससे पहले गवर्नर हुआ करते थे। क्लियर है, ध्यान रखें, है ना। शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर हैं, है ना, और ये आरबीआई के हेड होते हैं, आरबीआई के बोर्ड के भी हेड हैं। आपको बता दूं मतलब ये कि आरबीआई बोर्ड के चेयरमैन भी होते हैं, आरबीआई बोर्ड के चेयरमैन।
क्लियर है? अगर चेयरमैन बात निकली है तो मैं आपको एक और बात बता दूं कि आरबीआई का जो बोर्ड होता है, है ना, इस बोर्ड में 21 मेंबर्स होते हैं। कितने मेंबर्स होते हैं? 21, 21 सदस्य होते हैं। और इन 21 सदस्यों में एक कौन होता है? गवर्नर होता है। उसके बाद चार जो हैं वो कौन होते हैं? वो डिप्टी गवर्नर होते हैं। उसके बाद फिर दो जो हैं वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, finance ministry finance ministry representatives. और उसके बाद फिर 10 directors nominated by government of India, nominated by government of India. Clear? उसके बाद फिर आपसे पूछा जाए कि और कितने होते हैं, क्योंकि टोटल तो 21 हैं, तो आप बता देंगे चार जोनल डायरेक्टर होते हैं, चार जोनल डायरेक्टर होते हैं आरबीआई, है ना। एक गवर्नर, है ना, चार डिप्टी गवर्नर, दो फाइनेंस मिनिस्ट्री के प्रतिनिधि, दस भारत सरकार के प्रतिनिधि और चार जो हैं वो जोनल डायरेक्टर। तो इस तरह से टोटल जो है 21 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं। और अभी फिलहाल जो गवर्नर है वो कौन है आरबीआई के? वो गवर्नर है शक्तिकांत दास, ये आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। In which year was the RBI nationalised? मतलब ये कि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो दोस्तों आपको बता दूं बेसिकली कि जब आरबीआई बना था 1935 में, तब भारत में किसका शासन था? अंग्रेजों का शासन था। तो basically Reserve Bank of India पर ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट का अधिकार था। मतलब ये कि जो ब्रिटेन के उद्योगपति थे उनका पैसा इसमें लगा था। मतलब ये कि ब्रिटिश जो कह सकते हैं कि उद्योगपतियों के उंगलियों पर जो है या इशारों पर उस समय ये काम कर रहा था, है ना, क्योंकि उन्हीं की गवर्नमेंट थी, है ना। और जब हम आजाद हो गए तो हमें पता लगा कि भैया जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है it was working for private share holders. मतलब ये भारत सरकार का नहीं है, ये ब्रिटिश उद्योगपतियों का है, प्राइवेट शेयर होल्डिंग है इसमें। तो भैया भारत सरकार को जो है अब जरूरत, देखो 1949 सॉरी 1947 में हम जब है आजाद हो गए 1947 में, और जब 1947 में हम आजाद हो गए तो वहां पर अब जरूरत यह महसूस हुई कि आरबीआई जो है, दो बातें थी, एक तो आरबीआई जो है वो प्राइवेट था और दूसरी बात यह कि आरबीआई जो है वो रेगुलेटर था, हमारा रेगुलेटर था बैंकिंग सिस्टम का। मतलब ये कि नोट छापना ये करता है, है ना, महंगाई को कंट्रोल करने का काम आरबीआई का है, ठीक है, बैंकों को लोन देने का काम आरबीआई का, बड़े बड़े सारे काम जो है, महंगाई को नियंत्रण करना, है ना, नोट छापना, है ना, कैश फ्लो को मेंटेन करना, ये सब काम जो है वो आरबीआई का है। कैश डिस्ट्रीब्यूट करना, बैंकों को लोन देना, विदेशी मुद्रा भंडार बना के रखना, ये सब आरबीआई का काम। लेकिन सोचो ऐसा आरबीआई वो भारत सरकार का था ही नहीं, ये किसका था? तो भैया ये जो था ये बेसिकली ब्रिटिश शेयर होल्डर्स का था। तो भारत सरकार को जरूरत थी कि ये हमारे अधीन आ जाए, मतलब भारत सरकार के अधीन आए, इसलिए एक एक्ट पास हुआ और उस एक्ट का नाम था public ownership act. Public ownership act आया 1948 में। आपसे पूछा जाएगा कि पब्लिक ओनरशिप एक्ट क्या है भैया, तो आप बताओगे कि पब्लिक ओनरशिप एक्ट जो है ये वो है जिसने सरकार को पावर दिया, किसका? नेशनलाइजेशन का, राष्ट्रीयकरण का अधिकार दिया। कोई भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, तो सरकार जो है उसका राष्ट्रीयकरण कर सकती है, राष्ट्रीयकरण का अधिकार। तो ये है फंडा भैया नेशनलाइजेशन का, आप ध्यान रखेंगे। जब कोई निजी संस्था है और उसे भारत सरकार अपने अधीन कर लेती है, उसकी 50% से ज्यादा हिस्सेदारी खरीद लेती है, उसकी मालिक बन जाती है भारत सरकार, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं नेशनलाइजेशन। और नेशनलाइजेशन का अधिकार मिला था पब्लिक ओनरशिप एक्ट 1948 के तहत। तो दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि कब जो है आरबीआई का नेशनलाइजेशन किया, तो फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949 को आरबीआई का जो है नेशनलाइजेशन हुआ, है ना, ये आप याद रखेंगे, ये राष्ट्रीयकरण का ईयर है, ये करेक्ट है आपका सी ऑप्शन, है ना, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण, राष्ट्रीयकरण क्लियर है। आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण है भाई साहब 1949 में हुआ, ये आप याद रखेंगे। लेकिन इस डेट से बच्चे कंफ्यूज होते हैं और पूछा जाता है कि भैया ये फर्स्ट ऑफ जनवरी को आरबीआई डे मनाते हैं या फर्स्ट ऑफ अप्रैल को आरबीआई डे मनाते हैं। तो दोस्तों एक और बात आपको बता दूं कि आरबीआई की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? तो आरबीआई की स्थापना हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को, 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का जो है स्टैब्लिशमेंट हुआ था, स्थापना हुई थी। और ये स्थापना जो है वो कोलकाता में हुई थी।
लेकिन नेशनलाइजेशन कब हुआ था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन हमारे लिए, हम भारतीयों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि फर्स्ट ऑफ जनवरी को आरबीआई सही मायने में हमारा हुआ, और इसलिए हम लोग फर्स्ट ऑफ अप्रैल उसका जो फाउंडेशन डे, स्थापना दिवस, उस दिन आरबीआई डे नहीं मनाते। हम लोग आरबीआई डे कब मनाते हैं इंडिया वाले? तो हम लोग आरबीआई डे मनाते हैं फर्स्ट ऑफ जनवरी को, आरबीआई डे। तो एक और जानकारी आपको यहां मिलती है, वो ये कि RBI day is being celebrated on first of January. 1 जनवरी को आरबीआई डे मनाया जाता है क्योंकि उस दिन आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था। फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस दिन आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर्स में एसबीआई में, the technique used for printing Reserve Bank of India appearing on the face of the Indian currency note is. मतलब ये कि जो नोट होते हैं, है ना, 500 का नोट होता है, 2000 का नोट होता है, जो भी नोट होता है, उस पर अगर ऐसा भारतीय रिजर्व बैंक लिखा होता है, भारतीय रिजर्व बैंक, तो ये जो भारतीय रिजर्व बैंक अगर नोट पर लिखा रहता है तो ये कौन सी टेक्निक से लिखा रहता है? यहां पर लिखा है भैया इंटैग्लियो टेक्निक, माइक्रो लेटरिंग, गुप्त मुद्रण, स्क्रीन प्रिंटिंग, है ना। मतलब ये कि ये basically latent printing, screen printing, micro lettering या इंटैग्लियो। तो अब मैं आपको आंसर बता दे रहा हूं, सिंपल सी बात है, वो टेक्निक है जिसमें कि एक सरफेस के नीचे जो है इंक के जरिए लिखा जाता है, आप ध्यान रखें। मतलब ये कि इंक के ऊपर एक और सरफेस होती है और फिर उतनी उतनी आकृति को जो है खोद के या का, काट के जो है डिजाइन भी बनाया जाता है। और ये जो टेक्निक होती है लिखने की या प्रिंटिंग की जो टेक्निक होती है वो इंटेग्लियो कहलाती है। क्या कहलाती है? इंटेग्लियो। तो इंटेग्लियो टेक्निक जो है वो करेक्ट आंसर है। आप ध्यान रखेंगे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो नोटों पर प्रिंट होता है, तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किस टेक्निक से प्रिंट होता है नोट के ऊपर, तो आप बताएंगे इंटेग्लियो टेक्निक। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following institution is responsible for regulating the formal sources of credit in India? मतलब ये कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान भारत में ऋण के औपचारिक स्रोतों को विनियमित करने के लिए जिम्मेदार है? तो नो डाउट आपके दिमाग में आंसर आ गया होगा कि सिंपल सी बात है, भारत में ऋण को मैनेज करने का काम है ना, ऋण की व्यवस्था करने का काम जो है वो किसका है? तो नो डाउट देखिए सिंपल सी बात है, <clears throat> ट्राई क्या करता है तो भैया telecom regulatory authority of India, मतलब ये कि ये तो टेलीकॉम का काम देखता है, है ना, ये टेलीकॉम रेगुलेटर ये उनके लिए रूल बनाता है। उसके बाद नाबार्ड जो है तो ये भैया ये जो है वो एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए काम कर रहा है, है ना, तो ये अलग बात हो गई। एडा ये इंश्योरेंस फील्ड के लिए काम कर रहा है, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, है ना। देखिए रीजनल रूरल बैंक्स जो है उनके कोऑपरेटिव बैंक, उनका रेगुलेटर कौन है? नाबार्ड। इंश्योरेंस का रेगुलेटर कौन है? AIDA, insurance regulatory development authority. Insurance regulatory development authority, AIDA का हेड ऑफिस कहाँ है? हैदराबाद में। नाबार्ड का हेड ऑफिस मुंबई में। ट्राई का head office Mumbai. Telecom regulatory authority of India, telecom. अच्छा, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसका हेड ऑफिस कहाँ है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेड ऑफिस जो है ये बेसिकली मुंबई में है, आप याद रखेंगे। किधर है? मुंबई में, है ना। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है ये बेसिकली वो संस्थान है जो औपचारिक रूप से ऋण के लिए जिम्मेदार है या ऋण का जो है नियंत्रण करता है, लोगों को, सॉरी बैंकों को मार्केट में जो है क्रेडिट फैसिलिटी अवेलेबल कराता है। तो सिंपल सी बात है, यहां पर सीधा लिखा गया है कि formal source of credit in India, है ना, भारत में क्रेडिट का, ऋण का औपचारिक जो सोर्स है वो क्या है, तो आप बता देंगे reserve bank of India. RBI was set up on the basis of recommendation of, मतलब आरबीआई जो है वो किस, या आरबीआई की स्थापना जो है डैश के सिफारिश के आधार पर की गई थी। किसकी सिफारिश के आधार पर की गई थी? तो Indian central bank inquiry committee, royal commission, Simon Simon commission, Nehru report या नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि दो जो है बेसिकली इकोनॉमिस्ट थे, ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे, नाम था हिल्टन एंड यंग, है ना। इन्होंने 1926 में 1926 में बेसिकली एक सिफारिश की हिल्टन यंग कमीशन ने कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाया जाना चाहिए, मतलब भारत का एक सेंट्रल बैंक बनाया जाना चाहिए। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बनाने की सिफारिश हिल्टन यंग कमीशन ने की। और दोस्तों उसी हिल्टन यंग कमीशन का नाम जो है वो बेसिकली है रॉयल कमीशन, मतलब इसी हिल्टन यंग कमीशन को रॉयल कमीशन भी कहा जाता है। मतलब या तो हिल्टन यंग कमीशन बोल लो या रॉयल कमीशन बोल लो, एक ही बात है। रॉयल कमीशन और इंडियन करेंसी एंड फाइनेंस। बाकी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको और बताता हूं कि ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया, आरबीआई जो बनाया गया, तो आरबीआई की स्थापना, आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट जो है, इसका आइडिया हिल्टन और यंग को एक बुक से आया और वो बुक का नाम था problem of rupee its origin and its solution.
क्लियर है? मतलब ये कि ये बुक है, बुक का नाम क्या है? Problem of rupee its origin and its solution. तो दोस्तों ये जो बुक है ये बेसिकली बुक लिखी थी भीमराव अंबेडकर ने। आप ध्यान रखेंगे, जो भी मुझे पॉइंट याद आ रहे हैं इन क्वेश्चंस के दौरान वो मैं आपको बता रहा हूं। तो बेसिकली भीमराव अंबेडकर ने ये बुक लिखी थी और भीमराव अंबेडकर की ये बुक का नाम क्या है? Problem of rupee its origin and its solution. और इससे जो है इंस्पिरेशन ली थी किसने? हिल्टन और यंग ने। क्लियर है? ये आप याद रखेंगे। और हिल्टन यंग कमीशन को ही रॉयल कमीशन बोला जाता है, दोनों एक ही बात है। और इसी की सिफारिश पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Which of these institution fixes the repo rate and the reverse repo rate in India? इनमें से कौन सा संस्थान है जो भारत में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट तय करता है? तो देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस तो बजट वगैरह बनाता है, पैसे का एलोकेशन देखता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को इसकी कोई अथॉरिटी है नहीं है। Comptroller auditor general of India सरकार के खर्चों का हिसाब रखता है। बचा हमारा अपना खुद का जो सब्जेक्ट हम या जो टॉपिक जो हम पढ़ रहे हैं, reserve bank of India. Reserve bank of India की ड्यूटी है देश में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को कम ज्यादा करना, क्योंकि इसकी मदद से आरबीआई जो है मार्केट में, रिजर्व बैंक जो है मार्केट में कैश फ्लो को कम ज्यादा करता है, है ना। आपसे पूछा जाए कि भैया ये जो है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट जो है वो क्या है, तो आप जानते हैं रेपो रेट वो इंटरेस्ट रेट है जिस पर बैंक जो है आरबीआई से लोन लेते हैं, है ना, तीन महीने तक का लोन लेते हैं, वो रेपो रेट कहलाता है। और रिवर्स रेपो रेट क्या कहलाता है? तो रिवर्स रेपो रेट जो है बेसिकली ये वो इंटरेस्ट रेट है जिस पर आरबीआई बैंकों में पैसा जमा कराते हैं। जब बैंकों के पास एक्स्ट्रा पैसा होता है तो वो उस पैसे को आरबीआई में जमा करा देते हैं, जिसका मतलब ऐसा पैसा जिसका वो अभी फिलहाल उपयोग नहीं कर रहे तो आरबीआई में जमा करा देते, तो उसके बदले आरबीआई से उन्हें इंटरेस्ट मिलता है। तो जो इंटरेस्ट आरबीआई से मिलता है वो रिवर्स रेपो रेट है पैसे जमा करने पर, और उधार लेने पर आरबीआई को जो इंटरेस्ट देना पड़ता है वो रेपो रेट है। रिवर्स रेपो रेट क्या है? जो इंटरेस्ट मिलता है आरबीआई से, और रेपो रेट क्या है? जो इंटरेस्ट आरबीआई को चुकाएंगे। आरबीआई को देंगे क्या? क्या देंगे आरबीआई को? तो भैया रेपो रेट है ना, और आरबीआई से मिलेगा क्या? तो रिवर्स रेपो रेट मिलेगा। ये आप ध्यान रखेंगे, क्लियर है। बाकी एक और चीज ये भी है कि बहुत सारे जो हैं रेट होते हैं, बैंक रेट आप जानते हैं, है ना। बैंक रेट का टाइम पीरियड होता है तीन महीने से ज्यादा के लोन के लिए जो इंटरेस्ट पे करना पड़ता है बैंकों को, है ना। बैंक जब तीन महीने का लोन ले, तीन महीने से ज्यादा का लोन लेते तो कौन सा इंटरेस्ट चुकाते?
बैंक रेट। फिर उसके बाद फिर बात करें तो अगर बात करें एक दिन के लिए अगर लोन लेते हैं तो वो क्या चुकाते हैं? MSF rate, marginal standing facility. और तीन महीने से कम का होता है तो रेपो रेट। क्लियर है, ये ध्यान रखेंगे। रेपो रेट वो इंटरेस्ट है जो तीन महीने से कम के लिए लोन के लिए होता है। फिर इसके बाद तीन महीने से ज्यादा के लिए बैंक रेट और एक दिन के लोन के लिए एमएसएफ रेट। आप ये याद रखेंगे। Next, which of the following statement about Reserve Bank of India is incorrect? इनमें से कौन सा है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में इनकरेक्ट है? तो Reserve Bank of India commenced operation in 1935, मतलब ये कि भारतीय रिजर्व बैंक ने अपने जो ऑपरेशन है 1935 में शुरू किए थे, तो ये तो करेक्ट है। एक अप्रैल 1935 को आरबीआई ने अपने ऑपरेशन शुरू किए और ये क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कौन सा वाला गलत है, तो फिलहाल ये तो गलत नहीं है, ये तो सही है। क्लियर है। फिर इसके बाद in 1931 Indian Central Banking Inquiry Committee revived the issue of establishment of Reserve Bank of India as the Central Bank of India. मतलब ये कि सेंट्रल बैंकिंग इंक्वायरी कमेटी जो है ये 1931 में आई थी और इसी ने जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना का मुद्दा फिर से उठाया, तो ये भी करेक्ट है, बिल्कुल 1931 में आई थी, बिल्कुल सही है। उसके बाद फिर बात करें तो in 1929 the Hilton Young Commission recommended the establishment of central bank to be called the Reserve Bank of India. मतलब ये कि उन्नीस सौ उनतीस में हिल्टन यंग कमीशन ने रिकमेंडेशन दी थी, हालांकि ये मुझे गलत लग रहा है। बाकी एक और पॉइंट देख लेते हैं, आरबीआई का एक्ट जो आया था, तो ऑब्वियसली आपसे पूछा जाएगा किस एक्ट के बिहाफ पर आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, तो, तो हम सब जानते हैं कौन से एक्ट के बिहाफ पर हुआ था, आरबीआई एक्ट 1934 के बिहाफ पर आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, आरबीआई एक्ट 1934, तो ये भी सही है। तो कुल मिला के ये सब सही है। अगर सही नहीं है तो सिर्फ एक चीज नहीं है और वो ये है कि 1929 में हिल्टन यंग कमीशन ने जो है आरबीआई को बनाने की सिफारिश की, जबकि एक्चुअल में सही आंसर ये है कि हिल्टन यंग कमीशन ने 1926 में, उन्नीस सौ उनतीस में नहीं, 1929 में, 1926 में सिफारिश की थी। तो इसमें पूछा गया गलत कौन सा है, तो गलत भैया ऑप्शन नंबर सी, ये आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following bank prints the currency notes in India? कौन सा बैंक है जो भारत में करेंसी नोट प्रिंट करता है? तो नो डाउट नाबार्ड तो नहीं करता है, National Bank for Agriculture and Rural Development. ये एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया 1982 में। हेड ऑफिस इसका मुंबई है ना, और इसका एक्ट है वो कौन सा है? नाबार्ड एक्ट 1981, शिवरमन कमेटी की सिफारिश पर बना था।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1955 में बना है और नोट छापने का कोई काम नहीं है, ये तो बैंक है, कमर्शियल बैंक है ये। आईसीआईसीआई प्राइवेट कमर्शियल बैंक है, ये पब्लिक सेक्टर सरकारी कमर्शियल बैंक है। नाबार्ड रेगुलेटर है किसका? रीजनल रूरल बैंक्स का। तो एक ही बैंक बचता है और वो है Reserve Bank of India, and this is the right answer, है ना। Reserve bank of India Bharat में नोट प्रिंट करता है। दोस्तों आपको बता दूं, आपको याद दिला दूं कि दो ऑर्गेनाइजेशन हैं जो हमारे यहाँ नोट प्रिंट करने के लिए जिम्मेदार हैं, S P M C I L, security printing and minting corporation of India limited, और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है B R B N M P L, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, है ना। तो जैसा कि आप जानते हैं security printing and minting corporation of India limited में कॉइन्स भी बनते हैं और नोट्स भी बनते हैं। नाम ही लिखा है इसमें प्रिंटिंग और मिंटिंग। तो मिंटिंग वो जहां कॉइन्स बनते हैं और प्रिंटिंग वो जहां नोट बनते हैं। क्लियर है, नोट छपते हैं। उसके बाद फिर बात की जाए तो भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, तो यहां पर सिर्फ क्या होता है, नोट मुद्रण होता है। मतलब ये कि यहां पर सिर्फ नोटों की प्रिंटिंग होती है, ये आप याद रखेंगे। अच्छा, कहां होती है तो ये भी मैं आपको बता देता हूं चलते चलते। वो ये कि कॉइन्स जो बनाए जाते हैं मुंबई, नोएडा, हैदराबाद और कोलकाता, ये चार जगह बेसिकली ध्यान रखेंगे क्या बनते हैं, सिक्के बनते हैं, कॉइन्स बनते हैं। सिक्के बनने की जगह है ये चार। ये टकसाल है, हिंदी में क्या बोलते हैं, टकसाल, सिक्कों की टकसाल हिंदी में। क्लियर है। और नोट कहां कहां छपते हैं? नोट छपते हैं यहां पर अगर बात करें तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रेस है, है ना, और ये जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की प्रेस है, आरबीआई की है, है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भैया नोट यहां भी छपते हैं, नोट यहां भी छपते हैं, यहां पर अगर आप बात करें तो बेसिकली नासिक में जो है नोट छपते हैं, नासिक नोट प्रेस, और दूसरा है देवास नोट प्रेस, नासिक और देवास नोट प्रेस, जहां पे नोट छपते हैं। क्लियर है। और दूसरी बात अगर यहां पर की जाए कि भैया ये जो भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड है, यहां पर नोट कहां छपते हैं, तो सलबोनी, सलबोनी और मैसूर में नोट छपते हैं।
क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बाकी आप ध्यान रखेंगे हमारे यहाँ नोट कौन छापता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारे यहाँ नोट छापता है। The dash is visited with the responsibility of conducting, या यहां पर ये बोलेंगे कि वेस्टेड, मैं विजिटेड पढ़ रहा हूं इसको। The dash is vested with the responsibility of conducting monetary policy, मतलब मौद्रिक नीति के संचालन में जिम्मेदारी के साथ निहित है क्या? तो भैया देखिए सिंपल सी बात है, यहां पर बेसिकली कौन है जिसकी जिम्मेदारी है मॉनेटरी पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी मतलब ये कि वो स्ट्रेटेजी जिससे आरबीआई सॉरी जिससे जो है मार्केट में कैश फ्लो को कम ज्यादा किया जाता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट करना, चलाना जिम्मेदारी के साथ, वो काम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। आपसे पूछा जाए कि who regulates the monetary policy of RBI, monetary policy, तो आप बताएंगे आरबीआई। आरबीआई जो है इंडियन मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट करता है, मार्केट में कैश फ्लो को कंट्रोल करता है। साल में ये एक बार आती है लेकिन छह बार रिव्यू होती है, मतलब ये कि after every two month monetary policy के रिव्यू आते हैं, ये आप याद रखेंगे। अब इसके बाद आगे बात करते हैं दोस्तों। In October 2021 RBI increases the IMPS limit from 2 lakh rupees. What is the new limit of IMPS transactions? मतलब ये IMPS transfer, IMPS बोले तो इमीडिएट पेमेंट सर्विस, मोबाइल के थ्रू जो पेमेंट किए जाते हैं वो IMPS होते हैं। तो अभी तक IMPS की जो लिमिट थी वो 2 लाख थी, लेकिन अक्टूबर 2021 में आरबीआई की लिमिट को बढ़ा दिया गया है, मतलब ये ट्रांजैक्शन करने की। तो क्या ये 4 लाख है, क्या ये 2.5 लाख है, क्या ये 3.8 लाख है, क्या ये 4.10 लाख है, क्या ये 5 लाख है? तो दोस्तों आपको बता दूं the right answer is 5 lakh rupees, 5 lakh रुपए। आईएमपीएस का अब जो लिमिट हो गया है वो 5 लाख हो गया, 2 लाख से बढ़ाकर 5 लाख कर दिया गया अक्टूबर 2021 में। इमीडिएट पेमेंट सर्विस मतलब आईएमपीएस, जहां पर मोबाइल के जरिए फंड ट्रांसफर किया जा सकता है, इमीडिएट पेमेंट सिस्टम। इसमें अब मैक्सिमम लिमिट कितनी हो गई, 2 लाख से बढ़ाकर 5 लाख। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Reserve Bank of India was established in which year? Reserve Bank of India कब स्टैब्लिश हुआ? तो ये सबको पता है भैया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए जो एक्ट आया वो 1934 में आया था, लेकिन इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में, बाद में हेड ऑफिस मुंबई शिफ्ट कर दिया गया। तो 1935 में जो है आरबीआई स्टैब्लिश हुआ था, ये आप याद रखेंगे, ठीक है, okay. Reserve Bank of India does not transact the business of which of the following state government?
मतलब ये कि भारतीय रिजर्व बैंक निम्नलिखित में से किस राज्य के व्यवसाय का लेन देन नहीं करता? कौन सा ऐसा राज्य है जिससे कि कोई भी जो है उसके बिजनेस का वो लेन देन स्टेट गवर्नमेंट का जो है आरबीआई नहीं देखता? ऐसा कौन सा राज्य? Telangana, Jammu Kashmir, Meghalaya, Bihar, none of these. तो आप बताएंगे कि भैया जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर एक विशेष संधि के तहत भारत के साथ जुड़ा है और इसी वजह से कुछ रिस्ट्रिक्शंस है कानूनन, जिसके कारण Reserve Bank of India does not transact the business of Jammu Kashmir, है ना। आप ये ध्यान रखेंगे, जम्मू कश्मीर का जो है वो बिजनेस का लेन देन कौन नहीं करता, तो आप ध्यान रखेंगे आरबीआई नहीं करता जम्मू कश्मीर का बिजनेस का लेन देन। Who maintains the foreign exchange reserve in India? Bharat में विदेशी मुद्रा भंडार कौन जो है मेंटेन करता है, कौन रिजर्व करता है? तो सिंपल सी बात आपको बता दूं, इसका सीधा सीधा काम जो है वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का काम है ये। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है मेंटेन करके रखता है। अभी इस समय आपको बता दूं, भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है अभी मतलब कि अक्टूबर 2022 में जो है तो वो है आपका 580 billion dollar, 580 billion dollar, 580 billion dollar जो है हमारा। आपको बता दूं कि जनवरी के टाइम पर जो है ये 614 बिलियन डॉलर हो चुका था, 614 बिलियन डॉलर हो चुका था ये, है ना, ध्यान रखेंगे 614 बिलियन डॉलर हो गया था, लेकिन अभी कम हो चुका है क्योंकि क्रूड ऑयल जो है वो महंगा हो गया, देश में महंगाई थोड़ी बढ़ गई है, तो इस वजह से जो है महंगाई बढ़ने के कारण, क्रूड ऑयल महंगा होने के कारण हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो अब कम हो गया। आपको बता दूं, विदेशी मुद्रा भंडार जितना ज्यादा हमारे पास होगा, हमारा रुपी उतना ही मजबूत होगा डॉलर के मुकाबले। डॉलर के मुकाबले रुपए की वैल्यू गिरेगी नहीं अगर हमारे पास ज्यादा से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज होगा, लेकिन फिलहाल जो है अभी कम है जनवरी 2022 के मुकाबले, है ना। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इस फॉरेन एक्सचेंज को रिजर्व करके रखता है, मेंटेन करके रखता है। Which of the following is the chief banker to the government of India? मतलब ये कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन भारत सरकार का मुख्य बैंकर है? तो भारत सरकार का मुख्य बैंकर कौन है? तो भैया सिंपल सी बात है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक फंक्शन है banker to bank and banker to government. तो अगर भारत सरकार को अपना अकाउंट खोलना है, भारत सरकार को लोन लेना है, भारत सरकार को पैसा जमा करना है, तो वो सब कहां कराता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में कराता है। आरबीआई का एक फंक्शन है बैंकर टू बैंक और बैंकर टू गवर्नमेंट। मतलब ये बैंकों का भी बैंक है और सरकार का भी बैंक है। अगर बैंकों का अकाउंट खोलना है तो आरबीआई में खोलेंगे, सरकार को अकाउंट खोलना है तो वो भी आरबीआई में खुलवाएंगे। बैंकों को पैसा जमा करना है तो आरबीआई में करेंगे, सरकार को पैसा जमा करना है तो वो भी कहां करेगी? आरबीआई में। बैंकों को लोन लेना है तो आरबीआई से लेंगे और सरकार को भी लोन लेना है तो आरबीआई से ले सकते हैं। मतलब ये कि RBI act as banker to bank and banker to government, ये आप याद रखेंगे।
Okay, the interest rate of banks are determined and regulated by which of the following organisations? मतलब बैंकों की ब्याज दरें निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा निर्धारित की जाती हैं? तो यहां पर आपको बता दूं, बैंकों की ब्याज दरों से मतलब यह है कि बैंक जो लोन लेते हैं वो इंटरेस्ट रेट जो है वो कौन डिसाइड करता है। तो आपको बता दूं वो इंटरेस्ट रेट जो है ना तो फाइनेंस मिनिस्ट्री डिसाइड करता है क्योंकि ये तो बजट बनाता है, क्लियर है। SEBI securities exchange board of India ये तो शेयर मार्केट को रेगुलेट करता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तो खुद ही बैंक है, है ना। तो आपको बता दूं the right answer is Reserve Bank of India. बैंकों की ब्याज दरें जो है वो रेगुलेट की जाती हैं या डिटरमाइन की जाती हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। मार्केट में कैश फ्लो के हिसाब से ब्याज दरों को ज्यादा होना चाहिए, कम होना चाहिए, इन सबको गाइड कौन करता है, रेगुलेट कौन करता है? आरबीआई करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, क्योंकि Reserve Bank of India is the regulator of Indian financial system. RBI जो है वो क्या है? इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का रेगुलेटर है, ये आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the minimum limit of CRR that can be set by the RBI? मतलब सीआरआर की मिनिमम लिमिट क्या है जो आरबीआई ने सेट करके रखी है? तो आपको बता दूं कि पहले जो है लिमिट हुआ करती थी थ्री परसेंट। सबसे पहले सीआरआर क्या होता है? तो कैश रिजर्व रेशियो। बैंकों के पास एक दिन के एनडीटीएल का जितना भी पैसा आता है, एनडीटीएल मतलब not net demand in time liability, मतलब ये कि current account, saving account, recurring account और फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, इन चारों अकाउंट में एक दिन में बैंकों में जो भी पैसा आता है उसका एक निश्चित प्रतिशत जो है वो सीआरआर के रूप में, कैश के रूप में जो है बैंक जमा कराते हैं। कहां? आरबीआई में। और ये जो आरबीआई में जमा होता है उसे सीआरआर बोलते हैं, कैश रिजर्व रेशियो। तो ये कौन डिसाइड करता है? आरबीआई, कि बैंकों के पास एक दिन में जो भी पैसा आएगा बैंक उसका इतना प्रतिशत कैश के रूप में आरबीआई में मतलब उसके पास जमा करेंगे। तो उसकी जो मिनिमम लिमिट है पहले थी तीन परसेंट, कितनी थी? थ्री परसेंट थी, लेकिन अब नहीं है। दो हज़ार छह में जो है ये लिमिट हटा दी गई, मतलब नो लिमिट। आप ध्यान रखेंगे दो हज़ार छह में एक कानून पास किया गया जिसके तहत अब ये लिमिट हटा दी गई, कि मतलब ये कि सीआरआर को क्या किया जा सकता है, कोई लिमिट नहीं है, कितना भी कम रखा जा सकता है। पहले लिमिट थी तीन परसेंट, पर अब वो नहीं है, ध्यान रखेंगे सीआरआर की मिनिमम लिमिट अब नहीं है, दो हज़ार छह के बाद से लिमिट नहीं है। Which is the current account of all other banks are maintained? मतलब मैं मैं यहां पर बोलना चाहिए मुझे कि where is the current account of all other banks are maintained, मतलब ये कि सभी बैंक जो है अपना चालू खाता या करंट अकाउंट कहां मेंटेन करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बैंकर टू बैंक, मतलब ये कहने का मतलब ये है कि वो यहां पर आरबीआई जो है वो बैंकों के बैंक के रूप में काम करता है, और अगर वो बैंकों के बैंक के रूप में काम करता है तो इसका मतलब ये है कि वो जो है एकमात्र प्लेस है जहां बैंक अपना अकाउंट खोल सकते हैं। तो आप ध्यान रखेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है बैंकों के बैंक के रूप में काम करता है, जहां पर सभी बैंकों के करंट अकाउंट होते हैं। बैंकों का बिजनेस उसी अकाउंट से मेंटेन होता है, बैंक वहीं से पैसा, वहीं पे पैसा जमा करते हैं उस अकाउंट में और वहीं से पैसा लेते भी हैं। Okay, next question, which of these facilities is given by RBI to the banks for inter bank transactions? RBI द्वारा बैंकों को अंतर बैंक लेन देन करने के लिए कौन सी सुविधा दी जाती है? तो दोस्तों बेसिकली आपको बता दूं, स्विफ्ट तो एक कोड होता है, एक नेटवर्क है जहां पर दुनिया भर के बैंक जो है खुफिया इंफॉर्मेशन या कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। एम पैसा भी पैसा भेजने का एक तरीका है, लेकिन इंटर बैंक ट्रांजैक्शन जो है बेसिकली वो करने के लिए जो है वो है आपका क्या, आरटीजीएस। ये आप याद रखेंगे, real time gross settlement. RTGS जो है इंटर बैंक पैसा लेन देन करने का एक तरीका है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following function are performed by RBI as a banker of bank? मतलब ये कि बैंकर, बैंक, बैंकर टू बैंक जो है एक फंक्शन है आरबीआई का, इसके तहत कौन-कौन से फंक्शन जो है परफॉर्म करता है आरबीआई। तो सिंपल सी बात, अगला जो है यहां पर पहला पॉइंट आप पढ़े, settlement of inter bank transactions, मतलब बैंकों के बीच में आपस में लेन देन करने के लिए। तो सही बात है, ठीक है, बिल्कुल। ये यहां पर जो है वो बोल रहा है कि इनमें से कौन-कौन से फंक्शन है। Which of the following function are performed by RBI as a banker of bank, settlement of interbank transactions, देख लेते हैं। फिर दूसरा है enables banks to maintain their account with for statutory reserve requirements, और उसके बाद फिर act as a lender of last resort. मतलब ये कि सिंपल ये कि अगर किसी से लोन ना मिले तो आखिर में किससे मिल सकता है, आरबीआई से, है ना, बैंकों को। दूसरी बात यह है कि आरक्षित आवश्यकताओं के लिए आरबीआई जो है, वैधानिक आरक्षित आवश्यकताओं के लिए आरबीआई बैंकों को आरबीआई के, के साथ अपने खाते बनाए रखने में सक्षम बनाता है। तो मतलब ये कि अपने अकाउंट्स जो मेंटेन कर सकते हैं बैंक, है ना, वो आरबीआई में करते हैं। और दूसरी बात यह कि बैंकों के बीच में आपस में जो ट्रांजैक्शन है उसका भी लेन देन जो है वो लेखा जोखा कौन देखता है, आरबीआई देखता है। तो कुल मिला के आरबीआई बैंकों का बैंकर है, उसके तहत ये तीनों फंक्शन जो है वो आरबीआई के एकदम सही है। मतलब the right answer is all of the above, ठीक है। Okay, what is the frequency of publishing of the report on management of foreign exchange reserve? मतलब विदेशी मुद्रा भंडार जो है उसका प्रबंधन कौन करता है, आरबीआई करता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व या विदेशी मुद्रा भंडार की जो रिपोर्ट है वो कितने समय में आती है, हर महीने आती है या तिमाही में आती है, मतलब हर तीन महीने में, या फिर हर साल आती है एनुअली या हाफ ईयरली। तो आपको बता दें कि फॉरेन एक्सचेंज की जो रिजर्व है या फॉरेक्स की जो रिपोर्ट है वो कि कितना विदेशी मुद्रा भंडार अभी है भारत में, इसकी रिपोर्ट हर छह महीने में दी जाती है आरबीआई के द्वारा, ध्यान रखेंगे। फॉरेक्स की रिपोर्ट जो है आधा साल मतलब कि हाफ ईयर में दी जाती है, हर छह महीने में दी जाती है, ये आप ध्यान रखेंगे। और कौन देता है? Reserve bank of India, RBI देता है, है ना। आपसे पूछा जाएगा विदेशी मुद्रा भंडार हमारे यहाँ विदेशी मुद्रा कितनी रिजर्व है, ये रिपोर्ट कौन देता है? तो आप बताएंगे आरबीआई। और कितने टाइम में देता है? तो आफ्टर एवरी हाफ ईयर, मतलब कि छह महीने के बाद, हर छह महीने के बाद दी जाती है। The Reserve Bank of India's headline foreign exchange reserve decline to dash billion in the week ended September 2, which are the their lowest since October 20। मतलब ये कि भारतीय रिजर्व बैंक का विदेशी मुद्रा भंडार जो है 2 सितंबर को सप्ताह समाप्त सप्ताह में घटकर इतने बिलियन डॉलर हो गया, जो अक्टूबर 2020 के बाद से सबसे कम है। तो हालांकि ये उस समय को पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, जब एसबीआई का एग्जाम हुआ था। तो आपको बता दूं कि इसका जो सही आंसर है वो है 553। क्लियर है? मतलब ये कि इतने बिलियन डॉलर जो है बेसिकली ये रिजर्व उस समय हो गया था। बाकी आपको बता दूं कि ये जो है वो क्या बता रहा है, अक्टूबर 2020 का, ये अक्टूबर 2020 का डेटा है और अभी का डेटा मैंने आपको बताया है। अभी हम अक्टूबर 2022 में बात कर रहे हैं और अभी जो है 580 बिलियन डॉलर जो है वो फॉरेक्स रिजर्व हो चुका है, ये आप याद रखेंगे। मतलब ये कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है, इससे संबंधित क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। मैंने आपको पहले भी समझाया कि जितना ज्यादा विदेशी मुद्रा डॉलर्स हमारे पास रिजर्व होंगे, विदेशों से सामान खरीदना उतना ही सस्ता पड़ेगा, रुपए की वैल्यू उतनी मजबूत रहेगी। <coughs> अगर अभी डॉलर है, अगर अभी जो डॉलर है वो मान लीजिए कि 80 रुपए का है और हमारा विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और ये जो है वो 580 से आप कहें कि ये जो है 600 हो गया, 650, 700, 800 बिलियन डॉलर हो गया, 1000 बिलियन डॉलर हो गया। अगर इतना हो गया तो आप ध्यान रखिए कि रुपए की वैल्यू जो है एक डॉलर के बराबर 80 की जगह हो सकता है कि 76 या 78 पर आ जाए। क्लियर है? कहने का मतलब ये कि रुपया मजबूत कब होता है, जब जितना ज्यादा विदेशी मुद्रा भंडार हमारे पास रहता है। तो एक क्वेश्चन जो है एग्जाम में आपसे इस तरह का भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का डेफिनेटली बनता है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपसे। तो दोस्तों ये सारे जो क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपसे पूछे, ये सभी क्वेश्चन जो है वो previous year questions थे जो एसबीआई में पूछे गए थे। इस स्टाइल के, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे आने वाले समय में भी पूछे जा सकते हैं। तो आज हमने RBI and its function का पार्ट वन फिनिश किया है और मेरे नेक्स्ट वीडियो में हम जो है पार्ट टू लेकर आएंगे, जहां पर आरबीआई के और सारे फंक्शंस के बारे में भी हम जो है बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। प्रिपरेशन रुकनी नहीं चाहिए, क्योंकि इसके जो बाद आपका एकमात्र लक्ष्य ये रहना चाहिए कि आपकी बार एसबीआई का एग्जाम पार, मतलब चाहे प्री हो, चाहे मेंस हो और चाहे इंटरव्यू हो, कैसे भी हो, बस इस बार सिलेक्शन लेना है। तो अपनी जो तैयारी है उसको धार दीजिए, उसको स्पीड दीजिए, हमारे साथ Magnet Brains banking पर, क्योंकि Magnet Brains banking एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको शिक्षा दे रहा है, वो भी 100% फ्री। आप शत प्रतिशत प्रतिशत फ्री जो है हमारे इन सारे टॉपिक्स के वीडियोस देख सकते हैं। और दूसरी बात यह कि बुक्स जो है, ई बुक्स, इन सब की प्रक्रिया जो है वो सब भी आप इसमें जो है जान सकते हैं और इनका लाभ ले सकते हैं। सारे जो है यूट्यूब जो प्लेटफॉर्म है या ये कह ले कि फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ये सब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है हमारे, ट्विटर है, टेलीग्राम है, इन सब पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। हम जो है शिक्षा प्रोवाइड करते हैं किंडरगार्टन से लेके ट्वेल्थ तक के एग्जाम्स की, कॉम्पिटिटिव एग्जाम से लेके एंट्रेंस एग्जाम्स तक की। तो इन सब की प्रिपरेशन के लिए आप मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं RBI and its function के पार्ट टू में। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you everyone, जय हिंद।